मध्य प्रदेश में मंदसौर जिले के गरोठ तहसील में स्थित धर्मराजेश्वर मंदिर और गुफाओं के बारे में कहा जाता है कि यह संरचना प्राचीन वास्तुकला का अद्भुत और संपूर्ण भंडार है। चौथी और पांचवीं शताब्दी के आसपास बनी इस प्राचीन मंदिर संरचना की निर्माण शैली पूर्ण रूप से एक हिंदू मंदिर और गुफाओं का समूह स्थल है। आज भले ही इस धर्मराजेश्वर मंदिर को देश और दुनिया में लोगों ने महत्व नहीं दिया है, लेकिन स्थानीय लोगों के लिए यह मंदिर आस्था के साथ ऐतिहासिक महत्व और पर्यटन के उद्देश्य का भी सबसे बड़ा केंद्र है। तो इस जानकारी को आगे बढ़ाने से पहले यहाँ हम आपसे अनुरोध करना चाहते हैं कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद पास ही में बने बेल आइकॉन को भी ज़रूर दबा दें, ताकि हमारे आगे आने वाले वीडियोज की नोटिफिकेशंस भी आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो धर्मराजेश्वर मंदिर की यह संरचना मंदसौर जिले के गरोठ तहसील के धमनार गांव में स्थित है, जो कि चंदवासा शहर से मात्र चार किलोमीटर और मंदसौर शहर से 106 किलोमीटर की दूरी पर है। धमनार गांव में होने के कारण इन गुफाओं को धमनार की गुफाएं भी कहा जाता है। लगभग दो किलोमीटर के क्षेत्र में फैली करीब 60 से 70 गुफाएं हैं, जिनमें से कुल 14 ऐसी गुफाएं हैं जो विशेष उल्लेखनीय और दर्शनीय मानी जाती हैं। धर्मराजेश्वर अथवा धर्मनाथ मंदिर की निर्माण शैली लगभग एक समान इसीलिए प्रतीत होती है क्योंकि इन दोनों ही मंदिरों को समान तकनीक से उसी प्रकार एक ही कठोर पत्थर को ऊपर से नीचे की ओर खोदकर मंदिर का आकार दिया गया है। धर्मराजेश्वर मंदिर संरचना मुख्य रूप से भगवान शिव और चतुर्भुजी भगवान विष्णु की प्रतिमा दोनों ही परम सनातन शक्तियों को समर्पित है। इसमें मुख्य मंदिर संरचना के चारों ओर सात अन्य छोटे छोटे मंदिर भी निर्मित हैं। हालांकि इस मंदिर का निर्माण काल और निश्चित इतिहास तो नहीं है, लेकिन फिर भी बताया जाता है कि इसका निर्माण नौवीं शताब्दी में हुआ है। धर्मराजेश्वर मंदिर उत्तर भारतीय नागर शैली में बना हुआ है, जबकि कैलाश मंदिर दक्षिण भारतीय द्रविड़ शैली में निर्मित है। इसीलिए कैलाश मंदिर को गुर्जर प्रतिहार वंश द्वारा बनवाया मंदिर भी नहीं कहा जा सकता। मंदिर के शिखर की नक्काशी उत्तर भारतीय शैली की है, जबकि मंदिर की वास्तुकला एलोरा के कैलाश मंदिर संरचना से मिलती जुलती है।
इस धर्मराजेश्वर मंदिर के संबंध में पुरातत्व विभाग भोपाल का कहना है कि यह एक धर्मनाथ मंदिर है जो वर्तमान में धर्मराजेश्वर मंदिर के नाम से पहचाना जाता है। यह मंदिर भी विश्व प्रसिद्ध एलोरा के कैलाश मंदिर के समय में ही उसी जटिल तकनीक से बना जान पड़ता है, क्योंकि इसके निर्माण में भी उसी प्रकार से एक ही शिला को काट कर बनाया गया है। ऐसे में संभव है कि कैलाश मंदिर भी गुर्जर प्रतिहार वंश की ही देन हो सकती है। हालांकि कैलाश मंदिर के निर्माण के विषय में कोई निश्चित जानकारी उपलब्ध नहीं है। धर्मराजेश्वर मंदिर को दूर से देखने पर शत प्रतिशत प्रतीत होता है कि इसकी निर्माण शैली और संरचना आदि सब कुछ सुप्रसिद्ध एलोरा के कैलाश मंदिर के ही समान है। इसका कारण मुख्य रूप से यही है क्योंकि कैलाश मंदिर के समान ही यह मंदिर भी एक ही चट्टान को काटकर उसी शैली में बनाया गया प्रतीत होता है। यह मंदिर भी ठीक उसी प्रकार से एक ही चट्टान को काटकर पहले खोखला किया गया और फिर उसे देवालय का आकार दिया गया। इस मंदिर का निर्माण लेटराइट पत्थर की चट्टान को काटकर किया गया है। लेटराइट के पत्थर और चट्टानें आम तौर पर मध्य भारत की पहाड़ियों और पठारों के अलावा दक्कन प्रायद्वीप के कुछ राज्यों के आसपास के क्षेत्रों में पाया जाता है। धर्मराजेश्वर मंदिर को दिव्य आकार देने के लिए एक विशाल आकार वाली लेटराइट पत्थर की इस पहाड़ी के 104 गुना सड़सठ फीट के क्षेत्र को करीब 30 फीट की गहराई तक एकदम एलोरा के कैलाश मंदिर की तर्ज पर कुछ इस प्रकार खोदकर कलात्मक तरीके से तराशा गया है कि उसमें धर्मराजेश्वर मंदिर समूह का आकार उभर कर सामने आया है। मंदिर के मुख्य द्वार पर भगवान भैरव तथा माता भवानी की प्रतिमाएं भी हैं। इसके अलावा इस मंदिर के प्रांगण में ही पीने के पानी का एक छोटा कुआं भी खोदा गया है, जिसमें आज भी पानी मीठा और ठंडा रहता है। धर्मराजेश्वर मंदिर संरचना का कुल आकार केंद्र में चौदह दशमलव पाँच तीन मीटर की ऊंचाई और दस मीटर की चौड़ाई वाले किसी बड़े पिरामिड के आकार का प्रतीत होता है। इस मंदिर की मुख्य संरचना के चारों ओर सात अन्य छोटे-छोटे मंदिर भी हैं, जिनमें से प्रत्येक में अलग-अलग देवी देवता विराजित हैं। इस भव्य धर्मराजेश्वर मंदिर संरचना की विशेषता यह है कि इसको बनाने के लिए करीब 50 मीटर ऊंचे और 20 मीटर चौड़ी एक विशाल चट्टान को काटकर आकार दिया गया है।
ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से संभाजी नगर में स्थित एलोरा के गुफा मंदिरों को बनाया गया है। मंदिर के गर्भगृह में एक विशाल आकार वाला शिवलिंग और साथ में भगवान विष्णु की एक प्रतिमा भी विराजित है। मंदिर के आसपास में इसी प्रकार की 170 से भी अधिक छोटी बड़ी गुफाएं भी हैं जो जैन समाज से संबंधित बताई जाती हैं। उन जैन गुफाओं के अंदर जैन तीर्थंकर ऋषभदेव, नेमिनाथ, पार्श्वनाथ, शांतिनाथ और महावीर के रूप में वर्णित पांच प्रतिमाएं दर्शाई गई हैं। हालांकि स्थानीय लोगों द्वारा उन्हें पांडवों की प्रतिमाएं बताया जाता है। धर्मराजेश्वर मंदिर से जुड़ी स्थानीय किंवदंती के अनुसार अज्ञातवास के दौरान पांडवों ने यहाँ भी कुछ समय बिताया था और स्वयं उन्हीं के द्वारा इन गुफाओं और मंदिरों का निर्माण कार्य किया गया था। धर्मराजेश्वर मंदिर के इतिहास पर विशेष गौर करें तो यह मंदिर गुर्जर प्रतिहार काल का निर्मित बताया जाता है। गुर्जर प्रतिहार शासकों ने आठवीं सदी से ग्यारहवीं सदी के काल में मध्य और उत्तर भारत के एक बड़े हिस्से पर शासन किया था। गुर्जर प्रतिहार वंश विशेषकर शिल्पकला और मंदिर निर्माण के लिए जाना जाता है। इनके शासन काल में निर्मित कई संरचनाएं विशेष रूप से खुले द्वार और आंगन वाले मंदिरों का निर्माण हुआ है। खजुराहो के मंदिरों में हमें विशेष रूप से गुर्जर प्रतिहार वंश की निर्माण शैली के बारे में जानकारी मिलती है, जो आज यूनेस्को की विश्व विरासत में शामिल है। तो कैसी लगी यह जानकारी कृपया comment बॉक्स में अपने विचार ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर भी करते जाएं। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद पास ही में बने बेल आइकॉन को भी ज़रूर दबा दें, ताकि हमारे आगे आने वाले वीडियोज की नोटिफिकेशंस भी आप लोगों तक पहुंचती रहे। जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।